बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। My name is Adeel Mehboob, I am lecturer of computer science. First year computer science की Lecture सीरीज़ में आज हमने Chapter नंबर वन का जो टॉपिक पढ़ना है वो है source data entry devices. Source data entry devices उन डिवाइसेस को कहा जाता है जिनके ज़रिए से हम कंप्यूटर में डाटा डायरेक्टली एंटर करते हैं। इससे पहले हमने पढ़ा हुआ है कि डायरेक्ट input से क्या मुराद है और डायरेक्ट Input डिवाइसेस क्या होती हैं, और जो डायरेक्ट Input डिवाइसेस होती हैं हम उनको सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस भी कहते हैं। तो आज के Lecture में हम most commonly used source data entry devices discuss करेंगे। Dear students, source data entry devices वो डिवाइसेस होती हैं जिनके ज़रिए से कंप्यूटर में डाटा डायरेक्टली एंटर किया जाता है। आपको पता है कि हम Input डिवाइसेस वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं जिसमें सबसे पहले हमने कीबोर्ड डिस्कस किया जो कि एक इनडायरेक्ट Input डिवाइस थी। उसके बाद हमने पॉइंटिंग डिवाइसेस डिस्कस की जो कि नाइन पॉइंटिंग डिवाइसेस थी और डिटेल से हमने उसके ऊपर बात की। अब हम जो पढ़ने लगे हैं वो हैं सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस, यानी डायरेक्ट Input डिवाइसेस भी इनको कहते हैं। और मैंने आपको बताया हुआ है कि डायरेक्ट Input डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जिनके ज़रिए से कंप्यूटर में डाटा डायरेक्टली एंटर किया जाता है। ये डिवाइसेस डाटे को खुद ब खुद कैप्चर करती हैं और कंप्यूटर में एंटर कर देती हैं। हमें इंटरमीडिएट हैंडलिंग नहीं करनी पड़ती जैसे कीबोर्ड में हम करते हैं। तो सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस में हमारे पास bar code reader, M I C R, O C R, O M R ये डिवाइसेस आ जाती हैं। आज हम इनके ऊपर डिटेल से डिस्कस करेंगे कि ये डिवाइसेस क्या होती हैं और किस तरह से काम करती हैं और ये कहाँ पर इस्तेमाल होती हैं। सबसे पहले हमारे पास आती है bar code reader. Bar code reader को समझने के लिए आपको पहले पता होना चाहिए कि बार कोड क्या होता है। Bar code different manufacturing products के ऊपर एक इमेज बनी होती है जो कि ज़ेबरा स्ट्रिप लाइंस की तरह होती है। यानी जिस तरह से ज़ेबरा पे ब्लैक एंड वाइट लाइंस होती हैं, सेम उसी तरह से बार कोड रीडर के ऊपर ब्लैक एंड वाइट लाइंस होती हैं। जिस तरह से आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये एक बार कोड है और ये आपने डिफरेंट प्रोडक्ट्स के ऊपर देखा होगा, डिपार्टमेंटल स्टोर्स में भी और बेकरी आइटम्स के ऊपर भी आपने इसको देखा होगा। बेसिकली हमारे कंप्यूटर में उस प्रोडक्ट का रिकॉर्ड जिसके ऊपर ये बना हुआ है, उस प्रोडक्ट का रिकॉर्ड कंप्यूटर में एंटर किया जाता है इस बार कोड के अगेंस्ट। इसकी मैं एग्जांपल देता हूँ, आपको समझ आ जाएगी। आप लोग कॉलेज में पढ़ते हैं तो कॉलेज में आपका जो रिकॉर्ड सेव है वो आपके रोल नंबर के अगेंस्ट सेव है। आपको एक यूनिक रोल नंबर दिया गया है, एक स्पेशल रोल नंबर दिया गया है जिसके अगेंस्ट आपका डाटा कंप्यूटर में स्टोर कर लिया गया है। कल को जब उन्होंने आपका रिकॉर्ड सर्च करना है कंप्यूटर से तो वो आपके नाम से सर्च नहीं करेंगे, आपकी क्लास से सर्च नहीं करेंगे, फॉर एग्जांपल फर्स्ट ईयर के तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हो सकते हैं, फर्स्ट ईयर से कैसे वो सर्च करेंगे? अगर एक स्टूडेंट का नाम बिलफर्ज अब्दुल्ला है तो अब्दुल्ला नाम के कई स्टूडेंट्स हो सकते हैं, लेकिन रोल नंबर एक यूनिक फील्ड होती है। रोल नंबर के अगेंस्ट आपका रिकॉर्ड स्टोर किया जाता है। कल को जब रोल नंबर लिखेंगे कंप्यूटर में, सर्च करेंगे तो आपका एक ही यूनिक रिकॉर्ड निकल कर सामने आएगा। सेम इसी तरह से जब प्रोडक्ट्स का रिकॉर्ड कंप्यूटर में सेव करना होता है तो उसके लिए बार कोड की ज़रूरत होती है जो कि उस प्रोडक्ट के ऊपर बना होता है। यानी हर प्रोडक्ट का एक स्पेसिफिक बार कोड होता है जिसके अगेंस्ट कंप्यूटर में उस प्रोडक्ट की डिटेल स्टोर होती है, लाइक उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट, उसकी एक्सपायरी डेट और उसकी प्राइस, सेल्स टैक्स और टोटल प्राइस वगैरह। उसकी डिटेल कंप्यूटर में पहले वो स्टोर कर लेते हैं और नेक्स्ट टाइम उसको बार कोड रीडर के थ्रू रीड करवा के कंप्यूटर में उसका रिकॉर्ड देख लेते हैं और बिल जनरेट करते हैं। अब होता क्या है कि जब फर्स्ट टाइम उन्होंने रिकॉर्ड सेव कर लिया कंप्यूटर के अंदर, यानी फर्स्ट टाइम जब प्रोडक्ट आई तो उस बार कोड को कंप्यूटर में एंटर करने के लिए, वो जो बार कोड बना हुआ है प्रोडक्ट के ऊपर, उसको जब कंप्यूटर में एंटर करना है तो उनके पास बार कोड रीडर एक डिवाइस होती है, आप लोगों ने देखी होगी। बार कोड रीडर के अंदर एक फोटो इलेक्ट्रिक स्कैनर होता है जो कि उस फोटो को, जो बार कोड रीडर की तस्वीर है, उसको स्कैन करके ऑटोमेटिकली यानी डायरेक्टली कंप्यूटर में वो बार कोड एंटर कर देता है। क्योंकि बार कोड रीडर जो डिवाइस है वो कंप्यूटर के साथ वाया वायर कनेक्टेड होती है और वो कंप्यूटर में उसको यानी बार कोड को सेंड कर देती है। तो वो जो सॉफ्टवेयर सामने चल रहा है वो उस बार कोड को रिसीव करता है और फिर हम उसके अगेंस्ट उसका रिकॉर्ड एंटर करते हैं प्रोडक्ट का। अब कंप्यूटर को पता है कि इस बार कोड वाली प्रोडक्ट की ये प्राइस है और जो भी डिटेल हमने एंटर की। अब नेक्स्ट टाइम जब कोई कस्टमर आता है तो वो किसी प्रोडक्ट को जब ख़रीदना चाहता है तो जो कैश काउंटर पे शख्स मौजूद है वो क्या करता है कि वो उस प्रोडक्ट का बार कोड बार कोड रीडर के आगे करता है। बार कोड रीडर उसको ऑटोमेटिकली स्कैन करता है लेज़र बीम के ज़रिए से और कंप्यूटर में एंटर कर देता है। कंप्यूटर के पास चूंकि इसका पहले से रिकॉर्ड मौजूद था, कंप्यूटर उस बार कोड को मैच करता है और उस प्रोडक्ट की डिटेल सॉफ्टवेयर में नज़र आ जाती है, फिर उसका बिल अकॉर्डिंगली कैलकुलेट कर लिया जाता है। इस तरह से कंप्यूटर जो है वो बार कोड को रीड करता है। ये जो बार कोड है हर प्रोडक्ट का यूनिक होता है, जैसे मैंने पहले आपको बताया, जैसे आप लोगों के रोल नंबर्स यूनिक हैं, हर प्रोडक्ट का बार कोड यूनिक होता है। कहीं पे कोई एक लाइन ठीक है, कहीं पे कोई एक लाइन थिन है, एक लाइन के फ़र्क से और दो लाइनों के दरमियान में फासले से भी बार कोड चेंज हो जाता है। इतना सा चेंज भी बार कोड को मुकम्मल तौर पे चेंज कर देता है। जैसे एक पॉइंट जो है वो दो नंबर्स को चेंज कर देता है। फॉर एग्जांपल एक तरफ मैंने लिखा हुआ है टेन और एक तरफ मैंने लिखा हुआ है वन पॉइंट ज़ीरो, तो एक पॉइंट लगाने से दोनों चेंज हो गए। इसी तरह से बार कोड के अंदर एक लाइन के फ़र्क से बार कोड बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है, यूनिक हो जाता है, दूसरे से मुख्तलिफ हो जाता है। बार कोड के नीचे एक कोड लिखा होता है जिसको हम यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड भी कहते हैं। यहाँ इसी बार कोड को भी हम, इसका दूसरा नाम है UPC. UPC stands for universal product code.
बार कोड का दूसरा नाम है universal product code. Bar code के नीचे कोड लिखा होता है कि अगर खुदा ना कभी मशीन काम नहीं कर रही तो उस कोड को कंप्यूटर में इनडायरेक्टली एंटर करके, इनडायरेक्टली मतलब कीबोर्ड के ज़रिए से एंटर करके उस प्रोडक्ट का रिकॉर्ड देखा जा सकता है या उसका बिल कैलकुलेट किया जा सकता है। ये इसी तरह से है जिस तरह आपके मोबाइल में थंब इंप्रेशन लगाकर आप मोबाइल को सिक्योर करते हो, उसको लॉक करते हो, लेकिन उसके अलावा भी वहाँ पर पैटर्न की या पासवर्ड की या पिन लॉक की सहूलत मौजूद होती है कि अगर कभी बिलफ़र्ज़ आपका थंब स्कैन नहीं हो रहा तो आप पासवर्ड या पिन लॉक से या पैटर्न से उसको ओपन कर सकते हो। ये इसी तरह से एहतियातन नीचे यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड लिखा होता है, उस कोड को कंप्यूटर में कीबोर्ड के ज़रिए से भी एंटर किया जा सकता है कि अगर कभी बार कोड रीडर उसको रीड नहीं कर पा रहा या कोई प्रॉब्लम आ गई है, टेक्निकल कोई मसला आ गया है, तो हम उसको कीबोर्ड के ज़रिए से यानी इनडायरेक्टली भी एंटर कर सकते हैं। इसको यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास स्कैनिंग डिवाइसेस में हमारे पास आती हैं mark and character recognition devices. Mark ख़ास किस्म के निशानात एंड करेक्टर ख़ास किस्म के करेक्टर्स को रिकग्नाइज करने के लिए रिकग्निशन डिवाइसेस, जो डिवाइसेस इस्तेमाल होती हैं वो कौन कौन सी हैं। इनमें सबसे पहले हमारे पास आती है M I C R. M I C R की फुल फॉर्म होती है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकग्निशन या character reader, magnetic ink character reader. ये वो डिवाइस है जो मैग्नेटिकली जो करेक्टर्स लिखे होते हैं उनको रीड करने के लिए इस्तेमाल होती है। ये भी डायरेक्ट इनपुट डिवाइस है यानी सोर्स डाटा एंट्री डिवाइस है। इसके आगे जब हम वो करेक्टर्स करते हैं ये उसको ऑटोमेटिकली रीड करके कंप्यूटर में एंटर कर देती है। उसी तरह से जिस तरह से बार कोड रीडर हमने पढ़ा था कि कंप्यूटर के साथ वायर के थ्रू कनेक्टेड होता है, सेम इसी तरह से जो एम आई सी आर है ये भी कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड होता है। अब सवाल ये है कि ये करेक्टर्स किसके ऊपर लिखे होते हैं और ये करेक्टर्स कहाँ पर होते हैं और एम आई सी आर इस्तेमाल कहाँ पर होता है। एम आई सी आर बैंक्स में इस्तेमाल होता है चेक के नीचे जो लिखा हुआ चेक नंबर होता है उसको रीड करने के लिए। एम आई सी आर डिवाइस से पहले होता ये था कि अगर कोई शख्स अपना चेक लेकर गया है बैंक में कैश करवाने के लिए या ट्रांसफ़र करने के लिए, कोई भी मकसद के लिए, तो जो वहाँ पर काउंटर पे शख्स मौजूद है वो कीबोर्ड के ज़रिए से उस जो चेक के ऊपर नंबर मेंशन है नीचे उसको कंप्यूटर में कीबोर्ड के ज़रिए से हाथ से एंटर करता था, टाइप करता था। लेकिन एम आई सी आर के आने की वजह से अब वो क्या करते हैं कि चेक के नीचे जो नंबर लिखा होता है वो उसको सिर्फ उस मशीन के आगे करते हैं, एम आई सी आर के आगे। एम आई सी आर जो है वो उसको रीड करती है और वो जो चेक नंबर है वो कंप्यूटर में भेज देती है। कंप्यूटर जो है वो उसको रीड करने के बाद कंप्यूटर में जब इनपुट जाती है कंप्यूटर उसको रिसीव करता है और रिसीव करने के बाद कंप्यूटर मैच करता है कि ये रिकॉर्ड कहाँ पर मौजूद है। उस शख्स का उस अकाउंट नंबर का रिकॉर्ड सामने आ जाता है, जो भी उस अकाउंट नंबर के अगेंस्ट उस बंदे का रिकॉर्ड है वो सामने आ जाता है और फिर उसके अकाउंट से वो पैसे माइनस कर लेते हैं और उसको कैश दे देते हैं। तो एम आई सी आर भी एक सोर्स डाटा एंट्री डिवाइस है। आपने देखा कि ये डायरेक्टली उस चेक नंबर को रीड कर रही है, चेक नंबर के ऊपर जो कुछ लिखा है उसको इसने ऑटोमेटिकली रीड कर लिया, यानी जो भी चेक नंबर लिखा हुआ है। आपने देखा होगा कि जो चेक के ऊपर चेक नंबर लिखा होता है वो मैग्नेटाइज्ड इंक से लिखा होता है, वो स्पेशल इंक होती है, वो आम रूटीन में इस्तेमाल होने वाली इंक नहीं होती, वो मैग्नेटाइज्ड इंक होती है, यानी मगनातीसी कुव्वत से उसके ऊपर वो करेक्टर्स प्रिंटेड होते हैं उस चेक के ऊपर, और उनका जो फ़ॉन्ट स्टाइल है वो भी यूनिक होता है, डिफरेंट होता है, आपको आम रूटीन में नहीं मिलता। नेक्स्ट हमारे पास आती है ओ एम आर मशीन या ओ एम आर डिवाइस। ये भी mark and character recognition device है। ओ एम आर की फुल फॉर्म होती है ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन। ये डिवाइस ख़ास किस्म के मार्क्स को, निशानात को ऑप्टिकली यानी ऑप्टिकल लाइट या लेज़र लाइट के ज़रिए से रीड करने के लिए इस्तेमाल होती है। ये जो मार्क्स हैं ये ख़ास किस्म के मार्क्स होते हैं, ख़ास किस्म के निशानात होते हैं जिनको ये डिवाइस रीड करती है। अब सवाल ये है कि ये निशानात कहाँ पर होते हैं और कौन से निशानात ये रीड करती है। तो इसका आंसर ये है कि आप लोगों ने अपने पेपर के ऊपर बबल शीट देखी होगी, मुख्तलिफ़ जगहों पर सर्कल की बजाय ट्राइंगल्स के मार्क्स होते हैं, उनको फिल करते हैं लोग, यानी एम सी क्यूज़ पेपर के ऊपर। उसे ओ एम आर शीट भी कहते हैं। जो आपकी एम सी क्यूज़ शीट होती है जिसके ऊपर बबल्स बने होते हैं, जिन बबल्स को आप फिल करते हो एम सी क्यूज़ के आंसर लगाने के लिए, कुछ जगहों पर ट्राइंगल्स होते हैं, कुछ जगहों पर रेक्टेंगल्स होते हैं, कुछ जगहों पर पैरेललोग्राम्स होते हैं, कुछ जगह पर ट्राइंगल्स होते हैं और कुछ जगहों पर सर्कल्स होते हैं, बबल्स होते हैं। तो हमारे यहाँ पर अमूमन बबल्स इस्तेमाल होते हैं। तो उन बबल्स को फिल करने के लिए हम लोग पेन से उसको जब फिल कर लेते हैं तो उसके बाद उसको रीड करने के लिए ओ एम आर डिवाइस इस्तेमाल होती है। तो वो जो शीट है जिसके ऊपर वो मार्क्स बने हुए हैं जिनको हम फिल कर रहे हैं उसे ओ एम आर शीट कहते हैं। ओ एम आर शीट जो है वो उस मशीन के अंदर इंसर्ट की जाती है, ओ एम आर मशीन के अंदर, और ओ एम आर डिवाइस जो है उसको रीड करती है, पूरे को स्कैन करती है और कंप्यूटर में नज़र आ जाता है हमें कि कितने आंसर इसके करेक्ट हैं, कितने इनकरेक्ट हैं और कितने इसने खाली छोड़े हैं, कितने एम्प्टी हैं। और फिर फाइनल उसके मार्क्स भी वो बताती है, खुद बहुत कैलकुलेट करती है। तो हमें खुद हाथ से चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम ओ एम आर मशीन को कंप्यूटर के साथ वायर के थ्रू कनेक्ट कर देते हैं और कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर चल रहा है उसके अंदर हम आंसर्स एंटर कर देते हैं कि फ़र्स्ट का आंसर ये है, सेकंड का ये, थर्ड का ये। तो वो उस पेज को रीड करती है जो पेपर हम उसमें इंसर्ट करते हैं और फ़ौरन से वहाँ पे आंसर आ जाता है। एक से दो सेकंड के अंदर ही एक पेपर चेक हो जाता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा। इसकी बेहतरीन एग्जांपल कुछ टेस्टिंग सर्विसेज हैं यहाँ पाकिस्तान में जो टेस्ट लेती हैं लोगों के मुख्तलिफ जॉब्स के लिए, यूनिवर्सिटीज़ के लिए टेस्ट होते हैं, ठीक है, कुछ कॉलेजेस के लिए होते हैं, या जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उनके लिए जो टेस्ट लिए जाते हैं वो टोटली एम सी क्यूज़ बेस्ड होते हैं। उनमें हंड्रेड हंड्रेड एम सी क्यूज़ होते हैं और थाउजेंड्स ऑफ कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं, तो उनका रिज़ल्ट जो है वो विद इन वन मंथ आ जाता है। उसकी वजह यही है कि वहाँ पर ह्यूमंस नहीं हैं जो चेक कर रहे हैं, बल्कि मशीन से चेक करवा रहे हैं, इसलिए मशीन की एफिशिएंसी ह्यूमंस की निस्बत ज़्यादा होती है। तो ओ एम आर मशीन जो है वो इस्तेमाल की जाती है इन ओ एम आर शीट्स को रीड करने के लिए।
और टेस्टिंग सर्विसेज में हमारे पास जीआरई है, सैट का टेस्ट होता है, नेट होता है, गैट होता है। ये मुख्तलिफ़ टेस्टिंग सर्विसेज हैं जो कि टेस्ट कंडक्ट करती हैं। ये टेस्टिंग सर्विसेज के नेम्स हैं ये जो मैंने अभी बताए हैं। और ये टेस्ट लेने के बाद इसी तरह से ओएमआर के ज़रिए से उन क्वेश्चन पेपर्स को या उन ओएमआर शीट्स को चेक करते हैं ये लोग। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास जो डिवाइस है वो है OCR। OCR की फुल फॉर्म होती है ऑप्टिकल करेक्टर रिकग्निशन। ये डिवाइस ख़ास किस्म के करेक्टर्स को रीड करने के लिए इस्तेमाल होती है। ख़ास किस्म के करेक्टर्स होते हैं, स्पेशल करेक्टर्स होते हैं जिनको रीड करने के लिए इस्तेमाल होती है। सेम उसी तरह से जिस तरह से MICR device इस्तेमाल होती है, सेम उसी तरह से जिस तरह से बार कोड रीडर इस्तेमाल हो रहा था कि इसके आगे हम वो पेपर या टैग कर देते हैं जिसके ऊपर करेक्टर्स होते हैं, ये उन करेक्टर्स को रीड करती है, कंप्यूटर में एंटर करती है और कंप्यूटर में उन करेक्टर्स के अगेंस्ट जो भी रिकॉर्ड है वो हमें सामने नज़र आ जाता है। इसकी बेहतरीन एग्जांपल हमारे पास यूटिलिटी बिल्स हैं, प्राइस टैग्स हैं। डिपार्टमेंटल स्टोर्स पे जो यूटिलिटी बिल्स होते हैं उसके ऊपर जो करेक्टर्स होते हैं उनको रीड करने के लिए ये डिवाइस इस्तेमाल होती है। इसके अलावा जो प्राइस टैग्स होते हैं हमारे मुख्तलिफ़ कपड़ों के ऊपर भी, उनको भी रीड करने के लिए ये डिवाइस इस्तेमाल होती है, क्योंकि उन प्राइस टैग्स के ऊपर ख़ास किस्म के यानी स्पेशल और स्पेसिफिक करेक्टर्स होते हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ OCR device ही रीड कर सकती है। OCR device का रवाज यहाँ पर कम है, लेकिन OMR और MICR जो है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में है हमारे यहाँ पर पाकिस्तान में। नेक्स्ट हमारे पास आती है magnetic strip cards. Magnetic strip card आप लोगों ने डेबिट कार्ड्स देखे होंगे, आप लोगों ने ड्राइविंग लाइसेंस देखे होंगे। ये वो कार्ड्स हैं जिनकी बैक साइड पे आपने देखा होगा कि ब्लैक कलर की एक स्ट्रिप होती है, एक पट्टी होती है ब्लैक कलर की। वो जो ब्लैक कलर की स्ट्रिप है उसके बैक साइड पे, उसके पीछे बिहाइंड that strip एक स्पेशल कोड मेंशन होता है जो कि हमारी नेकेड आई नहीं देख सकती। उसको हम रीडर में एंटर करते हैं कार्ड को, तो रीडर उस स्पेशल कोड को रीड करता है जो स्ट्रिप के बैक साइड पे लिखा हुआ, और उसके अगेंस्ट फिर हमारा रिकॉर्ड जो है वो क्रेडिट कार्ड का या हमारे ड्राइविंग लाइसेंस का वो वहाँ पर उस मशीन पे नज़र आ जाता है, या उस मशीन को कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया जाता है और कंप्यूटर में जब वो रिकॉर्ड जाता है तो कंप्यूटर वो हमें उस कोड के अगेंस्ट जो भी रिकॉर्ड है स्क्रीन पर दिखा देता है। इन्हें कहते हैं मैग्नेटिक स्ट्रिप कार्ड्स। तो मैग्नेटिक स्ट्रिप कार्ड्स की एग्जांपल मैंने आपको बताया, जैसे डेबिट कार्ड्स हैं या हमारे ड्राइविंग लाइसेंसेज हैं जो कि इस मकसद के लिए इस्तेमाल होते हैं और उसके अंदर एक स्पेशल कोड होता है जिसको रीड करने के लिए मशीन का इस्तेमाल किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, स्मार्ट कार्ड्स भी आपने देखे हैं। स्मार्ट कार्ड्स ऐसे कार्ड्स होते हैं जिनके ऊपर एक चिप लगी होती है, उस चिप के अंदर डाटा स्टोर भी किया जा सकता है और चिप के अंदर एक छोटा सा माइक्रो प्रोसेसर भी होता है। आप लोगों ने, मैं आपको समझाता हूँ, आपको समझ आ जाएगी, एग्जांपल देता हूँ। आपने एटीएम कार्ड्स देखे होंगे जिनके ऊपर एक चिप बनी होती है, चिप वाले आजकल कार्ड आ रहे हैं एटीएम कार्ड्स, और वो जो चिप होती है वो गोल्डन कलर की होती है, या मोबाइल की जो सिम्स होती हैं वो भी इसकी एग्जांपल हैं। हमारे जो मोबाइल की सिम होती है उसकी बैक साइड पे एक चिप होती है, इनको स्मार्ट कार्ड्स कहते हैं। जब हम रीडर पे इन, इन कार्ड्स को रखते हैं, इस चिप को लगाते हैं, तो रीडर इस चिप के अंदर जितनी इन्फॉर्मेशन स्टोर है वो सारी की सारी फेच करते हैं और कंप्यूटर जो साथ अटैच है उसके ऊपर वो सारी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले कर देते हैं। इन्हें कहते हैं स्मार्ट कार्ड्स। इसकी बेहतरीन एग्जांपल हमारे पास एटीएम कार्ड्स और उससे भी बेहतरीन एग्जांपल हमारे पास सिम कार्ड्स हैं। हमने क्या पढ़ा आज? हमने आज सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस का इंट्रोडक्शन किया, जिसमें सबसे पहले हमने बार कोड रीडर के बारे में डिस्कशन की, जिसे यूनिवर्सल प्रोडक्शन कोड भी कहते हैं या यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड कहते हैं, जिसकी शॉर्ट फॉर्म होती है यूपीसी। हमने mark and character recognition devices पढ़ी, जिनमें सबसे पहले एमआईसीआर, उसके बाद हमने ओएमआर और फिर ओसीआर के बारे में पढ़ा, और after that we have discussed about magnetic strip cards and smart cards. उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। बाकी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट Lecture में पढ़ेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।